बागेश्वर उप्चुनाव में भाजपा और कॉंग्रेस की कड़ी टककर के बीच बाजपा ने जीत दर्च की है और इस पर बाजचीत के लिए हमाई साथ मौझूद है कैबिनेट मंत्री सौरभ भवणा जिनको भाजपा उप्चुनाव भागेश्वर उप्चुनाव की ज कितने मार्जन से जीत दर्चुनाव भाजपा ने जो सरकारी मशीनरी है उसका पूरा दूरोपयों किया है और सरकारी मशीनरी का मिस्यूद करके एलेक्शन जीत तो आप उनसे और एक्सपेक्ट भी क्या कर रहते हैं यह तो हमने एक आदत सी बन गई है कि जब चुनाव जी किते हैं तो उनकी काबलियत है और हारे तो मशीनरी और EVM की गलती है हम करनाटक में चुनाव हारे हमारी पार्टी चुनाव हारी हमने क्या कभी EVM को ब्लेम किया हरी इस रावद जी और कॉंग्रेस को जो नेता गन है उनको अपनी कमिया नहीं दिख रही है कि अपने संकंट कि अपनी कमियों को ठीक करिए जनता अगर आपको नकार रही है तो कहीं नहीं कि आपको पर्सनल खुद की कमी है ना की पार्टी कि कुछ कमियां तो आपके निकल के आई है पहले वोट मार्जन काफी था बारहादार के अंतर से चुनाव जीते थे चंदनरामदाज जी अब इंडिया ब्लॉक को बहुत बड़ा जटका लगा है सबसे पहले क्योंकि हमारे खिलाफ आम आदनी पार्टी बस्पा और कॉंग्रेस तीनों मिल के चुनाव लड़ी है कि तीनों का एक संयूगत कैने था बसंत कुमार और हमने उनको इस परिस्तिती में भी चुनाव हराया ह हमने निद्धा तोड़ा है कि भारतियन्ता पार्टी बागेश्वर चुनाव जीतने के हिम्मत रखती है तो यह जटका सिर्फ इंडिया ब्लॉक के लिए है यह कॉंग्रेस के लिए है हमारे लिए तो यह खुशी का पल है कि सारी सारी ताकत लगने के बाद इंडिया जीतेंगे और आज यह बागेश्वर की जंता ने दिखा दिया है कि इतनी परिस्ति हो जीतेगा भारतियन्ता पार्टी का कार करता है और इसके लावा अब आगे की रणनीती कैसे होगी चुनाव के नतीजे और पारवतिदा विजही कंडिड़ेट हैं तो आगे किस तरह से बागेश्वर का जो एक तो बाईपोल्स में देखा गया है कि जीत दर्ज होती है उसके बाद कैंडिड़ेट जो मेईन एलेक्शन में कमजोर हो जाता है तो आगे इसको किस तरह से लेके चलता है तो तीन साल बात क्या होगा आज तो के दिन परात मिकता है हमारी जो है वो जो वादा हमारे संगठन के द्वारा, कारेकरताओं के द्वारा, मेरे द्वारा, मानी मुख्मंति जी के द्वारा बागेश्वर की जनता को इस चुनौ में किया गया है, उसको धरातल पर उतारना है, साड़े तीन साल बात क्या होगा वो आज बहुत जल्दी है सोचने की, ल बागेश्वर के जनता के साथ किये हैं, उनको जल्द से जल्द पूरा किया जाए, ताकि बागेश्वर के जनता को जो विश्वास भारजियनता पार्टी के प्रती है, वो ऐसे के वैसे द्रेड़ रहे है। तो इसको लेकर क्या कोई जाच की जाएगी या आगे से ऐसा नहीं होगा, इसको क्या कहते हैं? इंडिया गटबंदन को क्या मेसेज दे? बागेश्वर के जनता ने मेसेज दी है कि आप जितनी भी कोशच स कर लिजे भारती जंता पार्टी के ऊपर से लोगों का विश्वास और मानीय पुषकर उत्राखंट के साथ पांचों एंपी सीट जीतेंगे बहुत धन्यवाद तो क्याबिनेट मंत्री सौरब भाहुगोडा का कहना है कि बागेश्वर के जो बाइपोल्स हुए है सीधा मैसेज है इंडिया गट बंदन को कि दो हज़ार चौबिस में भी भाजपा जो है पून भाहुमत से एक पर फिर केंदर में सरकार बनाएगी कैमरामेन अलब बढ़ने के साथ अंकिर शर्मा देरा दून आज तक